अब तेरा क्या होगा आनंद मोहन? नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में राजनीति के तहत या सियासत के तहत पूर्व बाहुबली सांसद आनंद मोहन को रिहा तो कर दिया गया, लेकिन जब से उन्हें छोड़ा गया है तब से बिहार में खूब राजनीति हो रही है, बवाल मचा हुआ है। पहले ये मामला हाईकोर्ट पहुंचता है, फिर इस मामले को सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचाया जाता है। अब सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार और आनंद मोहन को Last Chance दे दिया है। बता दें कि 8 अगस्त को तारीख जो है वो मुकर्रर की गई है। 8 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में पूर्व बाहुबली सांसद आनंद मोहन के मामले में सुनवाई होगी। तो अब देखना यह है कि तब तक बिहार सरकार से जो जवाब मांगा गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि उन्हें जो कानून में संशोधन कर उन्हें छोड़ा गया था, उस, उस पे ठोस कोई जवाब है वो बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट तक के सामने रखना होगा। तो 8 अगस्त को क्या बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट के सामने जवाब रखती है और 8 अगस्त को आनंद मोहन के साथ क्या होने वाला है? पूर्व सांसद और बाहुबली नेता आनंद मोहन की रिहाई के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार को Last Chance दिया है। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई में सुनवाई हुई। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से नोटिस का जवाब देने के लिए वक्त मांगा। अब सुप्रीम कोर्ट 8 अगस्त को आगे की सुनवाई करेगी। कोर्ट ने कहा है कि इसके बाद कोई समय नहीं दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार से आनंद मोहन की रिहाई के मूल रिकॉर्ड भी पेश करने को कहा है, जिसके आधार पर पूर्व सांसद को छोड़ा गया है। जस्टिस जेएस पारदीवाला और जस्टिस सूर्यकांत की बेंच इस मामले की सुनवाई करती है। सुप्रीम कोर्ट में अपना पक्ष रखने के लिए पूर्व सांसद ने सीनियर एडवोकेट एपी सिंह को हायर किया था। इधर जी कृष्णैया की पत्नी उमा देवी ने कहा कि मैं सोचती हूं कि बिहार सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय से रिक्वेस्ट की होगी जवाब देने के लिए। मुझे सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पूरा भरोसा है कि मुझे न्याय मिलेगा। ये सिर्फ जी कृष्णैया के परिवार की लड़ाई नहीं है, ये पूरे देश के आईएएस ऑफिसर से रिलेटेड इशू है। इससे कृष्णैया के परिवार को कोई फायदा या नुकसान नहीं होगा। हमने बहुत वर्षों पहले जो खोया था वो हमने खो दिया। गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने रिहाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। इस याचिका पर 8 मई को जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेके महेश्वरी ने पहली सुनवाई की थी। इस दिन कोर्ट ने बिहार सरकार और, और आनंद मोहन दोनों को नोटिस जारी किया था। साथ ही 2 हफ्ते में इस मामले की सुनवाई करने की बात कही गई थी। आज बता दें कि सोलह, सोलह साल तक जेल में आनंद मोहन बंद थे। राज्य सरकार की ओर से कोई जवाब दाखिल किया जाएगा, फिर काउंटर एफिडेविट फाइल करने के लिए समय की मांग कोर्ट से करेगी। दरअसल आईएएस अधिकारी और गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया की हत्या मामले में आनंद मोहन करीब 16 साल तक जेल में बंद थे। नीतीश सरकार ने कानून में बदलाव कर आनंद मोहन समेत 26 कैदियों को रिहा किया था। बताते चले कि ये वही सीनियर एडवोकेट हैं जो तमिलनाडु की जेल में बंद यूट्यूबर मनीष कश्यप के मामले में सुप्रीम कोर्ट में उनका पक्ष रख रहे, रख रहे थे।
एपी सिंह ने अपने क्लाइंट Anand Mohan का पक्ष रखने के लिए जवाब भी तैयार कर लिया है, जिसे वो सुनवाई के दौरान फाइल करेंगे। Anand Mohan को हाईकोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुनाई थी। इसके तहत उन्हें 14 साल की सजा हुई थी। Anand Mohan ने सजा पूरी कर ली थी, लेकिन मैनुअल के मुताबिक सरकारी कर्मचारी की हत्या के मामले में दोषी को अंतिम सांस तक जेल में ही रहना पड़ता है। नीतीश सरकार ने इसमें बदलाव कर दिया। इसका संकेत जनवरी में नीतीश कुमार ने एक पार्टी इवेंट में मंच से दिया था कि वो Anand Mohan को बाहर लाने की कोशिश कर रहे हैं। 10 अप्रैल को राज्य सरकार ने इस मैनुअल में बदलाव कर दिया। बता दें कि 16 साल से जेल में रहने पर कहा कि हम अभी अभी भी माननीय रहे हैं। हमने कानून बनाया था, हमारी पत्नी लवली आनंद ने भी कानून बनाया था। जिसने कानून बनाया उसका उसी से मुंह फेरना मर्द का काम नहीं है। मैं लोकतंत्र के सम्मान के लिए जेल गया था। ये सारी बातें Anand Mohan ने जब जेल से वो बाहर निकले तब उन्होंने ये सारी बातें कही थी। तो देखिए, Anand Mohan की रिहाई के मामले में बीते दिनों supremecourt में सुनवाई हुई। supremecourt ने बिहार सरकार से जवाब तलब किया है और 8 अगस्त लास्ट डेट दिया गया है। 8 अगस्त को बिहार सरकार को एक जवाब तैयार करना होगा और supremecourt के सामने इस जवाब को रखना होगा। तो 8 अगस्त ही तय करेगा कि आखिर आगे यानी भविष्य में पूर्व बाहुबली सांसद Anand Mohan के साथ क्या होगा। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस और Updates के लिए आप देखते रहे news4nation।